एक बार एक व्यक्ती हाथ में एक किताब लिए उसे बेचने के लिए खड़ा था फिर एक पढ़ाकू लड़की आई और उसने किताब का दाम पूछा आदमी बोला तीन हजार रुपे पढ़ाकू लड़की ने पूछा इस किताब में ऐसा क्या है जो इतनी महंगी है इने घर जाकर पूरी किताब पढ़ली लेकिन डर के कारण आखरी पन्ना नहीं खोला एक दिन उससे रहा नहीं गया और आखरी पन्ना खोलकर देख ही लिया और सदमे से बेहोश हो गई वहां लिखा था मूले सर्फ सतर रुपे चाहे कितनी मर्जी किताबे बढ़लो लेकिन मार्केटिंग एक्सपीरियन्स से ही समझाती है बाप अपने बेटे से बोलता है बेटा जर अपने फोन का पासवर्ट बताना बेटा बोलता है पापा मैं डाल देता हूँ बाप बोलता है, बाप हूँ मैं तेरा, बता, बेटा बोलता है, मैं डाल देता हूँ न, आपसे कुछ गलती हो जाएगी, बाप बोलता है, अनपड नहीं हूँ, पासवर्ट बोल, बेटा बोलता है, फिर भी मैं डाल देता हूँ न, पापा, बाप बोलता है, पासवर्ट बत एक बार तीन शराबी दोस्त कहीं जा रहे थे फिर एक शराबी दोस्त ने टैक्सी को इशारा करके रोका और टैक्सी रुख गई फिर एक एक करके तीनों दोस्त टैक्सी में बैठ गए टैक्सी ड्राइवर जानता था कि इन तीनों ने पी रखी है तो ड्राइवर ने चालाकी से गाड़ी का इंजन स्टार्ट किया और दो सेकिंड बाद वही बंद कर दिया ताकि शराबियों को लगे कि वह पहुँच गए फिर पहले दोस्त ने ड्राइवर को खुशी खुशी तीन सो चार सुर पे दे दिये फिर दूसरे दोस्त ने भी ड्राइवर को खुशी खुशी गले लगाया और तीन सो चार सुर पे दे दिये फिर तीसरे दोस्त को शंका हुई कि वह इतनी जल्दी कैसे पहुँच गए और फिर उसने खीच के ड्राइवर को थपड मारा, फिर ड्राइवर को लगा कि उसका जूट शायद पकड़ा गया, फिर उसने पूछा कि मुझे आपने थपड क्यों मारा, फिर तीसरा दोस्त बोला, तुमने गाड़ी को बहुत तेज चलाया, हमारी तो जानी जाने वाली थी, अगली बार दीरे चलाना, बेचारे ड्राइवर को भी समझा गया, कि शराव की नशे के आगे कोई नहीं जीच सकता, राम और शाम दोनों भाई है, अच्छा, दोनों रहते भी एकी जिगह पर, बड़ा बात, ये बताओ, रमेश किसका लड़का है, तेरे मामा का लड़का क्या है, डएnaden मामा बात, बार दीरे बताड अ पोनों दीया, कि हम साना भॉ समें जीच